kathal ki sabji तो आपने बहुत बारी खाई होगी, क्या आपने kathal ke beej ki sabji कभी खाई है? तो चलिए आज हम बनाते हैं kathal ke beej की बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी, जो kathal ki sabji से भी ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो बस एक ही रिक्वेस्ट है, एक बार इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर ले लिए हैं kathal ke beej, जो लगभग 200 ग्राम के करीबन है। पके हुए kathal मेरे घर पर आए थे, तो उसी में से हमने बीज को बाहर निकाल कर अच्छे से धोकर 2-3 दिन तक हमने इसे धूप में अच्छे से सुखा लिया है। धूप में अच्छे से सुखा देने से क्या होता है ना, उसकी जो ऊपर की जो लेयर होती है, परत होता है, जो छिलका होता है, वो बहुत ही अच्छे से सूख जाता है और इजीली बाहर निकल जाता है। तो देख रहे हैं कितने आराम से हम इसका छिलका एकदम अच्छे से निकाल पा रहे हैं। अगर आप इसे अच्छे से नहीं सुखाएंगे तो इसका छिलका इजीली नहीं निकलेगा और आपको निकालने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी। तो देख रहे हैं कितने आसानी से छिलका निकल जा रहा है। इसी तरह से हम सारे छिलकों को निकाल लेंगे। तो देखिए मैंने सारे छिलकों को निकाल लिया है, बीज एकदम अच्छे से क्लीन हो गया है। अब हम क्या करेंगे ना, बीज को थोड़ा सा हम कुचल देंगे। इससे क्या होगा, बीज में थोड़ा सा दरार आ जाएगा, जिससे जब आप सब्जी बनाएंगे तो उसके अंदर भी मसाले एकदम अच्छे से जाएंगे और वो एकदम अच्छे से पक जाएंगे। तो इसी तरह से हमें सभी बीजों को इस तरह से तोड़ लेना है, जिससे ये अच्छे से पक जाए और खाने में बहुत ही टेस्टी लगे। साथ ही मैंने यहाँ पर ले लिया है 2 मीडियम साइज़ के आलू, जिसे इस तरह से हमने क्यूब्स में काट लिया है और अच्छे से धो लिया है। अब हम क्या करेंगे, गैस पे चढ़ा देंगे एक पैन और उसमें मैंने डाल दिया 1 कप पानी, जो एकदम अच्छे से गर्म हो गया है, और उसी में हम ऐड कर देंगे बीज को। ऐसा करने से ना बीज का लसलसापन और उसका जो मिठास है वो ख़त्म हो जाएगा। तब तक हम मसालों की तैयारी कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर ले लिया है 10 कलियाँ लहसुन के, 2 इंच अदरक का टुकड़ा, हाफ चम्मच काली मिर्च और 1 चम्मच मैंने इसमें डाल दिया है जीरा, और थोड़ा सा पानी ऐड करके हम इसको एकदम अच्छे से पीस लेंगे। फिर हम इसमें ऐड कर देंगे 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, 1 चम्मच धनिया पाउडर, 1 छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और सभी मसालों को एकदम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे जो हमारे पाउडर मसाले हैं ना वो भी एकदम अच्छे से फूल जाए। तो लीजिए हमारे मसाले तो रेडी हो गए हैं। अब हम इन्हें रख देते हैं साइड में और चेक कर लेते हैं कि हमारे बीज किस तरह से पके हैं। तो ऑलमोस्ट 5 से 6 मिनट हो चुका है। बीज से हमारा लसलसापन भी बहुत ही अच्छे से निकल गया है। पानी का कलर देख रहे हैं कितना गंदा है। तो ये प्रोसेस ज़रूर से कीजिएगा, नहीं तो बीज पे कड़वापन जैसा टेस्ट आने लगेगा। फिर हमने गैस पे चढ़ा दिया एक पैन और उसमें हमने डाल दिया 1 चम्मच तेल, और जितने भी हमने आलू को काट के रखा था उसे पैन में डालकर हम आलूओं को एकदम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। एकदम सुनहरा गोल्डन कलर आने तक हम इन्हें एकदम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो देख रहे हैं हमारे आलू भी एकदम अच्छे से फ्राई हो गए हैं। तो अब हम आलूओं को निकाल लेंगे एक प्लेट में और जितना बचा हुआ तेल होगा ना हम उसी में फिर से फ्राई कर लेंगे अपने बीज को जो हमने निकाल कर रखा है।
इसे भी हम सुनहरा रंग आने तक अच्छे से मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे। बहुत ही अच्छे से ये फ्राई हो जाता है और आप इसे इस तरह से भी खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है, एकदम क्रंची क्रंची टेस्ट आता है इसमें। तो लीजिए हमने इसे भी अच्छे से फ्राई कर लिया है और इसे भी हम एकदम अच्छे से एक प्लेट में निकाल ले रहे हैं। तो देख रहे हैं कितना ज़बरदस्त ये कलर दिख रहा है। तो अब हम इसी पैन में और एक चम्मच तेल ऐड कर देंगे और इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच के करीबन जीरा, एक तेज़पत्ता और दो सूखी लाल मिर्च और इन्हें एकदम अच्छे से हम चटका लेंगे। जब हमारा फ़ोरन अच्छे से चटक जाए तब हम इसमें ऐड कर देंगे एक बारीक कटा हुआ प्याज और इसे भी सुनहरा रंग आने तक एकदम अच्छे से भूनेंगे। तो प्याज को एकदम अच्छे से भून लीजिएगा, इसका कच्चापन दूर कर लीजिएगा। तो देखिए प्याज भी हमारा बहुत ही अच्छे से भून गया है। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे पिसे हुए मसाले और मसालों को भी एकदम अच्छे से हमें इन्हें पका लेना है। जितने अच्छे से आप मसाले भूनेंगे ना, आपकी सब्जी का टेस्ट उतना ही ज़बरदस्त आएगा। फिर हम इसमें ऐड कर देंगे एक बारीक कटा हुआ टमाटर और टमाटर जाते ही इसमें ऐड होगा नमक। और साथ ही हमने इसमें ऐड कर दिया है हाफ चम्मच के करीबन कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। ये ऑप्शनल है, बस मैंने कलर के लिए ऐड किया है, आप चाहें तो इसे स्किप कर सकते हैं। और मसालों को हम एकदम अच्छे से भून लेंगे। मसाले हमारे जले नहीं, इसी के लिए मैंने क्या किया, एक चम्मच पानी हमने इसमें ऐड कर दिया है। और अब हम मसालों को एकदम अच्छे से भूनेंगे जब तक कि मसालों से तेल रिलीज़ ना हो जाए। तो देख रहे हैं मसाले हमारे बहुत ही अच्छे से भून गए हैं, मसालों से तेल अलग होने लगा है। तो बस हमारे मसाले अच्छे से पक गए हैं। इसी समय हमने जो आलू को फ्राई करके रखा था ना और बीज को, उसको हम मसालों के साथ डाल देंगे और उन्हें भी मसालों के साथ हम दो मिनट के लिए अच्छे से भूनेंगे, जिससे बीज और आलू में मसाला एकदम अंदर तक चला जाए। तो देख रहे हैं हमने आलू और बीज को एकदम अच्छे से मसालों के साथ भून लिया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक कप पानी। आप पानी कम या ज़्यादा कर सकते हैं, आपको जिस तरह की ग्रेवी की कंसिस्टेंसी चाहिए आप उस हिसाब से पानी इसमें ऐड कर सकते हैं। फिर हम इसे एकदम अच्छे से ढक कर पाँच से सात मिनट के लिए पकने देंगे, जिससे आलू और जो बीज हो वो एकदम अच्छे से पक जाए और मसाले भी उसके अंदर तक चला जाए। फिर उस गैस की फ्लेम को ऑफ करने से पहले हमने थोड़ा सा इसमें ऐड कर दिया है गरम मसाला। और अब हम चेक कर लेंगे कि हमारे आलू अच्छे से पके हैं कि नहीं। तो देखिए आलू हमारे बहुत ही अच्छे से पक गए हैं। तो आलू भी हमारे अच्छे से पक गए हैं और बीज भी हमारे अच्छे से पक गए हैं। तो सब्जी ऑलमोस्ट हमारा बनकर रेडी हो गया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे मुट्ठी भर हरा धनिया, जिससे इसका फ्लेवर और भी बेहतरीन हो जाए और ये बहुत ही टेस्टी लगे खाने में। तो देखिए आपकी सब्जी बनकर हो गई है रेडी। हम गैस के फ्लेम को कर देंगे ऑफ। तो आप ग्रेवी की कंसिस्टेंसी देख रहे हैं कितना ज़बरदस्त बनकर रेडी हुआ है और सब्जी का कलर कितना ज़बरदस्त आया है। ये बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। तो आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा।
आपके घर में ना सभी को ये बहुत पसंद आएगा। तो ये सब्जी ना रोटी चावल सभी के साथ बहुत टेस्टी लगता है। तो मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर भी ज़रूर से कर दीजिएगा। और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर दीजिए। और वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मेरे साथ जुड़े रहें।